नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर, आदिश्री साहित्यिक मंच पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की वैचारिक विचार विमर्श का विषय है मातृशक्ति एवं देशभक्ति। एक कवि नारी के प्रति आदर व सम्मान का भाव निवेदित करते हुए कहा है, तू ढाल बन तलवार बन, तू श्रृंगार कर संहार कर, तू नारी है नारायणी है, तू धधकती ज्वाला है ममता की शीतल छाया है, तू सशक्त है स्वतंत्र है, तू शक्ति है श्रद्धा है, ऐ नारी तू सर्वत्र है, तू महान है। भारत की स्वाधीनता आंदोलन के महायज्ञ में मातृशक्ति ने वंदे मातरम का जयघोष करते हुए असंख्य महिलाओं ने अपने प्राणों की आहुति दी। मातृशक्ति के इस विराट उदय ने उस स्वाधीन देश की संकल्पना साकार की जहां भावी संतति स्वतंत्र रूप से पुष्पित और पल्लवित हो सके। इतिहास गवाह है कि प्रत्येक कालखंड में मातृशक्ति ने भारतवर्ष के निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया है। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में वह न केवल पुरुषों के साथ कंधा से कंधा मिलाकर चली है, अपितु अनेकों अवसर पर अग्रणी भूमिका भी निभाई है। आज जब पूरा देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, तब मातृशक्ति के योगदान और बलिदान को याद करना लाजमी बन जाता है। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के पृष्ठ जब पलटेंगे और मातृशक्ति की भूमिका को देखेंगे तो निश्चित ही हमारे मन मस्तिष्क गौरव की अनुभूति से भर जाएंगे। देश के प्रत्येक हिस्से में महिलाओं ने स्वाधीनता आंदोलन में हिस्सा लिया। उन्होंने ब्रिटिश शासन व्यवस्था को उखाड़ फेंकने और स्वतंत्रता की प्राप्ति हेतु अपनी आवाज भी बुलंद की। आंदोलन के कुछ उपक्रम तो ऐसे रहे जिनके संचालन की पूरी जिम्मेदारी मातृशक्ति के हाथों में रही। भारतीय स्वाधीनता संग्राम का एक भी अध्याय ऐसा नहीं है जिस पर मातृशक्ति के त्याग, बलिदान और साहस की गाथाएं अंकित न हो। स्वतंत्रता का समर वैसे तो तब से ही प्रारंभ हो गया था जब सन अठारह के स्वतंत्रता संग्राम में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की चमकती तलवारों के आगे अंग्रेजों को नतमस्तक होना पड़ा था। महारानी के साथ साथ कदम से कदम मिलाकर चलने वाली झलकारी बाई जैसी वीरांगना के साहस के आगे ब्रिटिश सैनिक पानी मांगते नजर आते।
और वहीं मध्य प्रदेश के सिवनी जनपद में जन्मी और रायगढ़ की रानी अवंतीबाई लोधी की तलवार के धार के सामने अंग्रेज टिक नहीं पाते। हालाँकि जिस अंग्रेज कैप्टन ने रानी के सामने युद्ध के मैदान में घुटने टेक कर प्राणों की भीख मांगी थी, बाद में उसी अंग्रेज ने रानी अवंतीबाई पर धोखे से हमला कर दिया। लेकिन रानी ने अंग्रेजों के हाथ आने की अपेक्षा रण क्षेत्र में स्वयं प्राणों की आहुति दे दी। पंजाब के कपूरथला में जन्मी राजकुमारी अमृत कौर उन नायिकाओं में शामिल हैं जिन्होंने भारत को स्वतंत्र करने के लिए संघर्ष किया और स्वाधीन भारत के नवनिर्माण का दायित्व भी भारत सरकार के मंत्रालय में स्वास्थ्य मंत्री के रूप में भी निभाई। प्राणों की चिंता किए बगैर क्रांति जैसे कठोर संकल्प को निभाने का कार्य भी भारत की मातृशक्ति ने किया। प्रसिद्ध क्रांतिकारी दुर्गा भाभी का नाम आप सभी को याद होगा। दुर्गा भाभी ने चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों का सहयोग किया। दुर्गा भाभी की ही भांति क्रांति के कठोर पथ पर अनेक वीरांगनाएँ निकली थी। उनके नाम हैं वीणा दास, प्रीतिलता, उज्ज्वला मजुमदार, कल्पना दत्ता, चारुशीला देवी, मीरा दत्त, रेणु सेन, शांति घोष, शोभा रानी दत्त, सुहासिनी गांगुली आदि अनेक नाम हैं जिनके बलिदान के कारण हम आज स्वतंत्र हैं। इन वीरांगनाओं ने अंधेरी कोठरी की यातनाएँ भोगी और अंत में प्राणोत्सर्ग भी किया, परंतु अपनी मातृभूमि की स्वतंत्रता के प्रयास नहीं छोड़े। मैडम भीकाजी कामा ने तो निष्कासित जीवन व्यतीत करते हुए विदेशों में भी आजादी की लड़ाई को जीवंत बनाए रखा। विदेशी धरती पर पहली बार राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अभूतपूर्व कार्य मैडम कामा के नाम है। आंध्र प्रदेश की दुर्गाबाई देशमुख का योगदान हम कैसे भूल सकते हैं, जिन्होंने स्वाधीनता आंदोलन के लिए अपने सारे बहुमूल्य गहने और आभूषण महात्मा गांधी को समर्पित कर दिए थे और स्वदेशी आंदोलन में अपने सारे विदेशी कपड़े जला दिए थे। इसी तरह प्रसिद्ध उद्योगपति जमनलाल बजाज की पत्नी श्रीमती जानकी देवी ने घर की सभी वस्तुओं को जला दिया था। मानो मातृशक्ति द्वारा स्वदेशी आंदोलन की पवित्र अग्नि में विदेशी शासन को स्वाहा करने की होश ही लगी हो। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के आह्वान पर अनगिनत महिलाएँ और युवतियाँ अपने आभूषण दान करने के लिए दौड़ पड़ी थी।
नेताजी की आज़ाद हिंद फौज में महिलाओं की एक टुकड़ी थी और उस टुकड़ी का नाम था रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट। कैप्टन लक्ष्मी सहगल को इस रेजिमेंट का कमांडर बनाया गया था। स्वाधीनता आंदोलन में हिस्सा लेकर अपना जीवन दान करने की प्रतिस्पर्धा मातृशक्ति के बीच उफान पर रही। प्रत्येक जाति, संप्रदाय, क्षेत्र एवं वर्ग से महिलाएँ आगे आईं और स्वाधीनता आंदोलन में अपनी सहभागिता एवं अग्रणी भूमिका को सिद्ध करते हुए यह संदेश दिया कि वह शक्ति स्वरूपा भी है। स्वाधीनता आंदोलन में आहुति देने वाली महिलाओं की एक लंबी श्रृंखला भी है। इनमें देवी चौधरानी, रानी शिरोमणि, रानी चेन्नम्मा, हजरत महल, अरुणा आसफ अली, सुचेता कृपलानी आदि अनेक नाम हैं, जिनका स्मरण आज की नई पीढ़ी में ऊर्जा, उत्साह, साहस और समर्पण का भाव संचार करती है। अतएव भारत के स्वाधीनता आंदोलन में मातृशक्ति की भूमिका के बगैर आज़ादी की परिकल्पना संभव ही नहीं थी। धन्यवाद।